नमस्कार दोस्तों मैं कामेश्वर विशुकर्मा आवाट 24-7 से मैं आज शोपन बलाकंतरगत शिक्तावा टोला में हूँ जहाँ पानी के लेकर बहुत बड़ी समस्या है या बच्चे जिनकी उमर पढ़ने का है वह बल्टी लेकर पानी के लिए इधर उधर भटकते हैं कभी प्लांट प्लांट वाले मैं पानी इसके लिए मना करते हैं मगर किसी तरह आवा 500 मेटर के अंदर अपना पानी का पॉसर्ण कर लेते हैं इससे की पानी के लिए मैं आये जंता से स्वयम बात करता हूं पानी के लिए उनको क्या-क्या इनकी तीन महिने से लंसम बता रहे हैं, कि पानी सिस्टम हमाँ लोग का नहीं सही, यह खराब है, चापा कल है, एक टंकी भी बनी हुई है, टंकी में भी पानी नहीं आ रहा है, ना इनके पास कोई शुब्जा अभी तक पुपलवदुई है ना आवास मिला है क्यों सौचाला इनको मिला है अभी तक परधान जी के द्वारा क्यों इनको सौचाला ही मिला है अभी तक यह मड़ई में रह रहे हैं यह परधान की लापरवाई है परधान जी अगर चाहे तो मोधी सरकार आवास योजना उजला योजना कई योजनाएं हैं ऐसी जो दे सकती है मगर परधान जी के लापरवाही के वज़े से यह आम जंता परफान है गरीब परफान है आदिवासिया इनका एक मजदूरिक क्रेसर प्लांट ही है इसी पर काम करके इनकों का जीवन सिक्टाहवा में पानी बच्चे तक ढो रहा है कि उनके पढ़ने का उमर है पानी ढो रहा है क्या पानी ब्रह सब्सक्राइं है उनके से बोलते हैं तो कहते हैं कि जाओ बनवालो बनवालो आप लोग अपने से बनवाएंगे उनसे कोई मतलब नहीं बन जाएगा कब बन जाएगा जैसे कि अभी कितने दिन से खराब है कितने दिन से खराब है है जो गया दो तीन महीन्ह दो तीन महीना से अब लोग पानी कहां से ला रहे जाना था न है ने मत अधल पानी से sat लगे से शुपने प्रदानी पानी कहां से कैसे पीत हो जाई वगताओ बतावा नावास खाली वोट लेवे हैं, पानी कहां से कैसे पीत हो जाई ही? बालन तेम से या तिन मेना हो कर दिए कि दिन मेना हो पाइ। तिन मेना शे या तिन मेना शे लो बात वान शेद